हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? एक बार पुनः स्वागत है आप सभी का हमारे अपने YouTube channel Shiv coaching classes पर। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे class 11th biology NCERT chapter 6 के देखिए जितने भी मोस्ट इंपोर्टेंट एमसीक्यू यानी कि जो भी वस्तुनिष्ठ प्रश्न है वो हम आपको आज के इस वीडियो में पूरा का पूरा कवर कराने वाले हैं। चलिए सीधे वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि पार्श्व कैम्बियम के उदाहरण हैं, तो यहाँ पे राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। तो देखिए पोली कैम्बियम, अंतर पोली कैम्बियम, कार्क कैम्बियम, ये सभी के सभी ही पार्श्व कैम्बियम के एग्जाम्पल हैं। तो आपको ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट कर लेना है, यानी कि उपरोक्त सभी। सेकंड क्वेश्चन है कि पौधे की जड़ों से जल तथा खनिज लवणों का परिवहन किस ऊतक के द्वारा होता है? तो ये तो जाइलम ऊतक के द्वारा होता है। किसके द्वारा? जाइलम ऊतक के द्वारा। तो किसी भी पौधे से जो जड़ों से जो जल का संवहन होता है और खनिज लवणों का, वो जाइलम के द्वारा उनका परिवहन होता है। और यदि आपसे पूछे कि भोज्य पदार्थों का, तो भोज्य पदार्थों का जो परिवहन है वो फ्लोएम के द्वारा होता है। अगला क्वेश्चन है कि जाइलम के भाग हैं, तो देखिए वाहिनिकी, वाहिका और पैरेन्काइमा, ये सभी के सभी जाइलम के भाग हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी जो है, यानी ये सभी वाला ऑप्शन आपको करेक्ट कर लेना। चौथा नंबर है क्वेश्चन की फ्लोएम के भाग हैं, तो देखिए पैरेन्काइमा, वाहिनिकी, तंतु, ये सभी के सभी किसके भाग हैं? फ्लोएम के। तो इसमें भी ऑप्शन नंबर डी क्या है? करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है कि रंध्र की संरचना में कौन से भाग दिखाई देते हैं? तो देखिए यदि आप एक स्टोमेटा या रंध्र की संरचना देखेंगे तो उसमें आपको गार्ड सेल या रक्षक कोशिकाएं दिखाई देती है, कुछ सहायक कोशिकाएं भी दिखाई देती है और इसके अलावा क्लोरोप्लास्ट तो दिखाई देता है, इसलिए यहां पे भी ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन है कि यदि ऐसा कोई संवहन बंडल जिसमें कि जो जाइलम और फ्लोएम होते हैं उनके मध्य कैम्बियम यदि प्रेजेंट हो तो इस प्रकार के संवहन बंडल को हम क्या कहते हैं? तो ऐसा संवहन बंडल जिसके, जिसमें जाइलम एवं फ्लोएम के मध्य कैम्बियम होता है, उस प्रकार के संवहन बंडल को हम खुला संवहन बंडल क्या कहते हैं? क्या कहते हैं? खुला संवहन बंडल यानी ओपन वैस्कुलर बंडल। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि कैस्पेरियन पट्टिकाएं किन कोशिकाओं में पाई जाती है? तो आपको याद रखना है किन पर? परिरंभ कोशिकाओं में पाई जाती है। किन पर पाई जाती है? परिरंभ कोशिकाओं के अंदर पाई जाती हैं। अगला क्वेश्चन है कि रक्षक कोशिकाएं यानी गार्ड सेल पाई जाती है, तो आपको पता होना चाहिए कि स्टोमेटा या रंध्र में पाई जाती हैं। अगला क्वेश्चन है कि एक बीज पत्री जो जड़ होते हैं उनमें किस प्रकार के संवहन बंडल पाए जाते हैं? तो एक बीज पत्री जड़ों में आपको याद रखना है कि बंद प्रकार के संवहन बंडल पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अंतःकाष्ठ में उपस्थित पदार्थों के नाम लिखिए। तो अंतःकाष्ठ में उपस्थित जो पदार्थ हैं उनके नाम क्या क्या हैं? टेनिन व रेजिन। तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी है, टेनिन व रेजिन। अगला क्वेश्चन है कि जाइलम पैरेन्काइमा की जो भित्ति होती है किस पदार्थ की बनी होती है? तो जाइलम पैरेन्काइमा की भित्ति जो होती है, जाइलम पैरेन्काइमा की, वह सेल्यूलोज की बनी होती है। किसकी बनी होती है? सेल्यूलोज की। और सेल्यूलोज क्या होता है? एक प्रकार का पॉलीसेकेराइड होता है, यानी कि एक प्रकार का कार्बोहाइड्रेट होता है।
अगला क्वेश्चन है, प्रायः स्टोमेटा पत्तियों के किस सतह पर पाए जाते हैं? तो स्टोमेटा आपको याद रखना है कि यह पत्तियों के निचली सतह पर पाए जाते हैं। कहाँ पाए जाते हैं? यह पत्तियों के निचली सतह पर पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है कि द्वितीयक वृद्धि किसमें सक्रियता के कारण होती है? तो आपको याद रखना है कैम्बियम की सक्रियता के कारण। तो कैम्बियम या एधा की सक्रियता या एक्टिविटी के कारण ही आपको याद रखना है सेकेंडरी ग्रोथ होती है। अगला क्वेश्चन है कि कार्टेक्स जो होते हैं ये सामान्यतः किन कोशिकाओं का बना होता है? तो कार्टेक्स आपको याद रखना है कि यह बेसिकली पैरेन्काइमेट्स कोशिकाओं का बना होता है। अगला क्वेश्चन है कि तने के जो बाह्य त्वचा होते हैं उस पर पाए जाने वाले रोम होते हैं, तो उस पर पाए जाने वाले रोम कैसे होते हैं? तो आपको याद रखना है बहुकोशिकीय यानी कि मल्टी सेलुलर होते हैं। अगला क्वेश्चन है द्वितीयक संवहनी ऊतकों का निर्माण किससे होता है? तो द्वितीयक संवहनी ऊतकों का निर्माण आपको याद रखना है कैम्बियम से ही होता है। किससे होता है? कैम्बियम से होता है। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि फैलोजन, फेलोडर्म तथा फेलम का सम्मिलित नाम है, मतलब एक साथ मिला के हम इनको क्या कहते हैं? फैलोजन को, फेलोडर्म को और और फेलम को, इन तीनों को ही एक साथ मिलाकर के पेरिडर्म कहते हैं। क्या कहते हैं? पेरिडर्म कहते हैं। अगला क्वेश्चन है कि एक मोनोकाट का नाम बताना है, अर्थात एक ऐसे एक बीजपत्री पादप का नाम बताना जिसमें कि सेकेंडरी ग्रोथ यानी कि द्वितीयक वृद्धि पाई जाती है। तो इसके एग्जाम्पल आपको याद रखना है ड्रेसीना। क्या याद रखना है? ड्रेसीना। अगला क्वेश्चन है कि द्विबीजपत्री तनों के बाहरी भाग में पाया जाने वाला काष्ठीय भाग कहलाता है। तो किसी भी डाइकाट स्टेम में जो बाहरी भाग होते हैं उस पर पाया जाने वाला जो काष्ठीय भाग होता है वह क्या कहलाता है? तो आपको याद रखना है रस काष्ठ कहलाता है। क्या कहलाता है? रस काष्ठ कहलाता है। अगला क्वेश्चन है कि तने में एपिडर्मिस के नीचे पाया जाने वाला कोलेनकाइमेट्स भाग कहलाता है। तो तने की संरचना में आप देखेंगे कि जो एपिडर्मिस होती है उसके नीचे पाया जाने वाला जो कोलेनकाइमा युक्त भाग होता है वो क्या कहलाता है? तो वो कहलाता है हाइपोडर्मिस। क्या कहलाता है? हाइपोडर्मिस। अगला क्वेश्चन है कि जाइलम वेसल्स के अंदर पाई जाने वाली गुब्बारे समान संरचनाएं कहलाती है। तो किसी भी जाइलम वेसल्स के अंदर पाई जाने वाली गुब्बारे समान संरचनाएं क्या कहलाती है? टाइलोसेज कहलाती है। क्या कहलाती है? टाइलोसेज। अगला क्वेश्चन है कि ऐसा संवहन बंडल या ऐसा संवहन पूल जिसमें जाइलम के दोनों ओर कैम्बियम तथा फ्लोएम होते हैं उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम बाइकोलेटरल कहते हैं। क्या कहते हैं? बाइकोलेटरल वैस्कुलर बंडल कहते हैं। अगला क्वेश्चन है कि द्विबीजपत्री तथा एक बीजपत्री में किस प्रकार की पत्तियां पाई जाती है? तो आपको याद रखना है कि जो एक बीजपत्री पादप होते हैं उसमें समद्विपार्श्विक यानी आइसोबाइलेटरल प्रकार की लीफ होती है, और जो डाइकाट प्लांट होते हैं इसमें पृष्ठाधारी यानी कि डार्सी वेंट्रल प्रकार की लीफ पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है द्वितीयक वृद्धि पाई जाती है, तो आपको याद रखना है डाइकाट प्लांट में, किसमें? मुख्य रूप से द्विबीजपत्री पौधों में ही द्वितीयक वृद्धि पाई जाती है।
अगला क्वेश्चन है कि द्वितीयक वृद्धि से बनने वाली वह रचना जो गैसों का आदान प्रदान करती है क्या कहलाती है? तो आपको याद रखना वात रंध्र। क्या कहलाती है? वात रंध्र कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पुष्पीय पौधों की जो पत्तियां होती है उनके सिरों पर पाई जाने वाली जो विशेष रचना होती है जिसमें पानी की बूंदों के रूप में स्त्राव होता है उसे हम क्या कहते हैं? तो उसे हम क्या कहते हैं? जल रंध्र या हाइड्रेट होठ कहते हैं। तो पुष्पीय पादपों की पत्तियों के सिरों पर पाई जाने वाली वह विशिष्ट रचना जिसमें कि पानी जो है बूंदों के रूप में स्त्राव होता है उसे हम क्या कहते हैं? जल रंध्र कहते हैं। फिर है देखिए अरीय संवहन पूल किसमें पाए जाते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जड़ों में। कहां पाए जाते हैं? जड़ों में पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है द्विबीजपत्री जड़ में संवहन पूल की संख्या होती है। तो द्विबीजपत्री पौधों में जो द्विबीजपत्री जो जड़ होते हैं उनमें संवहन पूलों की संख्या एक से छह तक हो सकती है। और जो एक बीजपत्री पादप होते हैं उनमें छह से ज्यादा, आप याद रखिएगा कि छह से ज्यादा वैस्कुलर बंडल होते हैं किसमें? जो डाइकाट रूट होते हैं। तो डाइकाट रूट की जब आप एनाटॉमी देखेंगे, आंतरिक संरचना देखेंगे तो उसमें आप पाएंगे कि छह से अधिक वैस्कुलर बंडल नहीं होते हैं। डाइकाट जड़ में, डाइकाट रूट में आपको याद रखना है कि डाइकाट रूट में सदैव एक से छह तक वैस्कुलर बंडल होते हैं, जबकि मोनोकाट में छह से अधिक होते हैं। अगला क्वेश्चन है कि रबर छीरी कोशिका वाले पौधे के नाम लिखिए। ऐसा पौधा जिसमें कि रबर छीरी कोशिकाएं पाई जाती है उसका सबसे बड़ी एग्जांपल है यूफोर्बिया। क्या? यूफोर्बिया। अगला क्वेश्चन है कैम्बियम की उपस्थिति वाले संवहन पूल को हम क्या कहते हैं? तो आपको याद रखना खुला संवहन पूल। क्या कहते हैं? खुला संवहन पूल कहते हैं। अगला क्वेश्चन है ऐसा संवहन बंडल जिसमें जाइलम व फ्लोएम के मध्य कैम्बियम उपस्थित होता है तो उसे हम खुला वैस्कुलर बंडल कहते हैं। तो इस प्रकार से चैप्टर सिक्स के जितने भी मोस्ट इंपोर्टेंट वस्तुनिष्ठ प्रश्न हैं वो आपको उम्मीद करता हूं कि समझ में आ गए होंगे। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।